गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं Amit Kumar Gupta एडवोकेट अपने इनकम टैक्स के केसेस के सीरीज में आज जो केस आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा उस केस का नाम है commissioner of income tax versus EXIM Rajathi India private limited. ये केस 438 ITR पेज नंबर 19 पे रिपोर्ट हुआ और केस Madras High Court ने डिसाइड किया। मैटर 7 सितंबर 2021 को डिसाइड किया गया। इस केस के अंदर एक बहुत छोटा सा इशू इन्वॉल्व था जिसको Assessee के ऊपर अननेसेसरी थोप दिया गया और Assessee को उस मैटर को सॉल्व कराने के लिए हाई कोर्ट तक की जो है वो लड़ाई लड़नी पड़ी। इस केस में सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 ए के ऊपर ये सारा केस था। मूट पॉइंट जो है सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 कैपिटल ए था। सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 कैपिटल ए ये कहता है कि यदि कोई असेट Assessee के पास 36 महीने से ज्यादा के लिए नहीं है तो वो शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट कहलाएगा। पहले 36 मंथ्स था, उसको घटा करके 24 महीने कर दिया गया है और शेयर्स के केस में ये पीरियड जो है वो 24 महीने ना हो करके 12 महीने है। कहने का मतलब है कि यदि Assessee ने कोई शेयर्स को 12 महीने से ज़्यादा होल्ड किया है तो Assessee उस शेयर्स को लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट मान सकता है और उसके ऊपर टैक्सेशन जो है वो उसको 30% ना दे करके उस पर 20% के स्लैब में Assessee को टैक्स देना होगा। Assessee के पास unlisted कंपनी के शेयर्स थे। असेसिंग ऑफिसर साहब ने देखा कि जो शेयर्स हैं वो Assessee ने 12 महीने से ज़्यादा होल्ड किए हैं, इसीलिए उसको लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट लेते हुए लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकाला और उसके हिसाब से Assessee से 20% के हिसाब से टैक्स ले लिया। सीआईटी साहब को ये बात पसंद नहीं आई, उन्होंने 263 के अंदर Assessee का रिवीजन किया, ये कहते हुए कि जो 12 महीने का बेनिफिट है वो खाली listed कंपनी के शेयर्स में दिया जाना चाहिए, नॉन लिस्टेड के केस में नहीं दिया जाएगा। Assessee का टैक्स रिकैलकुलेट किया गया, 20% से निकाल करके 30% के स्लैब में असेसिंग ऑफिसर साहब ने Assessee की टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करी। Assessee आईटीएटी के पास गया, आईटीएटी ने कहा कि लॉ बिल्कुल क्लियर है, सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 कैपिटल ए के अंदर यदि कोई शेयर्स चाहे वो listed हो या unlisted हो, यदि वो 12 महीने से ज़्यादा Assessee ने होल्ड किए हैं तो वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की डेफिनेशन में आएंगे, लॉन्ग टर्म capital asset की डेफिनेशन में आएंगे और अकॉर्डिंगली जो है वो टैक्स कैलकुलेट किया जाएगा। इसके लिए एक डिपार्टमेंट का सर्कुलर है जो कि 21 जनवरी 2015 को लाया गया, सर्कुलर नंबर 1 ऑफ 2015, और जो explanatory notes to the provisions of the finance act 2014 के अंदर भी ये कहा गया कि चाहे शेयर्स listed हैं या unlisted हैं, यदि वो 12 महीने से ज़्यादा के लिए Assessee ने होल्ड किए हैं तो वो लॉन्ग टर्म capital asset की डेफिनेशन में आएंगे और उनके ऊपर 20% Assessee को टैक्स देना होगा। और ITAT ने ये कह करके Assessee को रिलीफ दिया, जिसके लिए Assessee जो है वो ITAT के पास गया था। बाद में डिपार्टमेंट जो है वो इस ऑर्डर के अगेंस्ट भी हाई कोर्ट गया और हाई कोर्ट ने भी ITAT के ऑर्डर को अपील रखा और ये डिसीजन दिया कि जो शेयर्स हैं उनके लिए ये जरूरी नहीं है कि वो listed शेयर्स हो तभी वो 12 महीने के बाद क्वालिफाई कर जाएंगे लॉन्ग टर्म capital asset के लिए। तो हाई कोर्ट ने भी यही लॉ लेट डाउन किया कि whether the shares are listed shares और unlisted shares, if the assessee holds them for more than 12 months, then they will qualify in the definition of the long-term capital asset and the tax will be calculated at the rate of, uh, 20%. Friends, बिल्कुल क्लियर है सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 कैपिटल ए के अंदर कि वहां पे कोई भी बाइफर्केशन जो है वो listed और unlisted के बीच में नहीं किया गया है, लेकिन खाली एक लिटिगेशन को प्रमोट करने के लिए, खाली ये कि Assessee को कोई बेनिफिट मिल रहा है टैक्सेशन के अंदर, Assessee ने कम टैक्स दिया है, तो उस वजह से Assessee से वो बेनिफिट नहीं लिया जाना चाहिए। और एओ ने यदि गलती की हो तो बात मानी भी जाए। सीआईटी ने इसको अपना रिवीजन किया सेक्शन 263 के अंदर और फिर बाद में Assessee को फिर दोबारा 263 की लड़ाई लड़नी पड़ी, फिर ITAT गया डिपार्टमेंट, अ, Assessee, और फिर जब, अ, डिपार्टमेंट इस यूजलेस अपील के लिए भी हाई कोर्ट गया तो उस केस में भी Assessee को हाई कोर्ट तक ये लड़ाई लड़नी पड़ी। बहरहाल Assessee को रिलीफ मिला और लॉ बिल्कुल क्लियर है कि जहां पे शेयर्स हैं, चाहे वो listed हो या unlisted हो, यदि वो 12 महीने से ज़्यादा के लिए होल्ड किए गए हैं तो वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की डेफिनेशन में आ जाएंगे। फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूँ। केस का नाम है commissioner of income tax versus EXIM Rajathi India private limited और ये केस 438 ITR page number 19 पे रिपोर्ट हुआ। Friends, at the end of my this deliberation I want to say that if you have not subscribed my channel till yet, then you may subscribe the channel so that you may get the future notifications of my latest case laws. And if you have any suggestion or any, uh, query regarding the case law, you can also comment in the comment box so that I can reply you. Thank you friends.